हाँ गुड मॉर्निंग बच्चों। तो आज हम लोग दीर्घाकार आवर्त सारणी के बारे में चर्चा करेंगे। आवर्त सारणी में है क्या कि तत्वों का वर्गीकरण कराया गया है। तत्वों का वर्गीकरण होता है इसमें उसके गुणों के आधार पे, मतलब वर्गीकरण का कुछ आधार होते हैं जो समान गुण वाले पदार्थ होते हैं उनको अलग कर देना और असमान एक समान गुण वाले पदार्थों को एक अलग group में रखना, इसी को सामान्यतः वर्गीकरण कहा जाता है। वर्गीकरण का अर्थ जैसे यहाँ पे तत्व है तो तत्वों के वर्गीकरण को ही कहा जाता है आवर्त सारणी। अब उसमें वर्गीकरण का अलग-अलग आधार होता है। तो वर्तमान में जो लॉन्ग फॉर्म है या दीर्घाकार आवर्त सारणी है तो उसी के बारे में हम लोग आज थोड़ा सा चर्चा करेंगे। और आवर्त सारणी में जैसा कि पहले mendliff ने मूल रूप से दिखाया था, फिर उसके बाद लास्ट में आपका मिलता है <coughs> mosele का आवर्त सारणी। प्रारंभ में क्या था कि तत्वों के जो आवर्ती गुण दिखाया गया था कि तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण जो होता है उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होता है। तो जो mendliff ने दिखाया या mendliff ने दिया था उसमें तत्व परमाणु क्रमांक का ज्ञान नहीं था उस समय, तो उसमें परमाणु भार को ही आधार बनाकर तत्वों को वर्गीकृत या गुणों के आधार पर उनको बांट दिए थे। फिर उसके बाद जब परमाणु क्रमांक का ज्ञान हुआ या परमाणु क्रमांक ज्ञात होता है तो पता चला कि परमाणु भार जो होता है तत्वों का मूल लक्षण नहीं है, है बल्कि परमाणु क्रमांक होता है। तब फिर वही आवर्त गुण जो होता है या आवर्ती नियम या आवर्त नियम जो है वो चेंज कर देते हैं। चेंज करने के बाद नया नियम बनता है कि तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण जो होते हैं उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। तो इन तत्वों में जो है परमाणु क्रमांक पर ही आधारित है। जो दीर्घाकार आवर्त सारणी है इसको मुख्य रूप से जब mosele का आवर्त नियम आया, आवर्त नियम के बाद आवर्त नियम जो था वो परमाणु क्रमांक पर आधारित था और उसमें जो परमाणु क्रमांक जो था उसमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, बोहर ने जो है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तथा मतलब mosele के आवर्त नियम के आने के बाद बोहर ने परमाणु इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणों में घनिष्ठता, काफ़ी घनिष्ठता देखा गया या संबंध उसमें समानता देखा गया। तो उसके बाद उन्होंने क्या किया कि आ, इनके कोषों के आधार, परमाणु क्रमांक के आधार पर उसको आधार बनाकर जो है वर्गीकरण कराया गया, जिसमें मुख्य रूप से राग वर्नर तथा बरी आदि वैज्ञानिकों ने मुख्यतः इसका वर्गीकरण किए। और वर्गीकरण का मुख्य आधार जो था वो बोहर का ए, बोहर का, बोहर के नियम के आधार पर था, जिसके कारण इसको बोहर का आवर्त सारणी भी कहा जाता है। वर्तमान में जो है बोहर के नियम के आधार पर या इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर था, तो उसे बोहर के या बोहर का आवर्त सारणी के नाम से भी जाना जाता है, या इसको मॉडर्न या आधुनिक आवर्त सारणी या दीर्घाकार आवर्त सारणी के नाम से भी जाना जाता है। तो हम लोग इसमें देखेंगे थोड़ा सा कि तत्वों का वर्गीकरण है, तो वर्गीकरण में ये देखा जाएगा। पहले ये देख लेते हैं, देखो इसमें 118 तत्व, ये परमाणु क्रमांक जो रेड में है वो आपका परमाणु क्रमांक है, मतलब तत्वों का परमाणु क्रमांक को रेड कलर से इंडिकेट कराया गया है। और फिर उसके बाद जो ब्लैक में है वो तत्वों का <coughs> संकेत है। अब उसमें जो वर्तमान में कुल तत्वों की खोज हुई इस समय वो आपका है 118 जो है कुल तत्व, कुल element कितने हैं आपका 118 तत्व है। और 118 तत्वों में 118 तत्वों, कुल तत्वों की संख्या कितना है आपका 118 तत्व हैं। और 118 तत्वों में लगभग कुल आपका कुल तत्व जो है वो 118 तत्व हैं, और जिसमें प्राकृतिक तत्व हैं, प्राकृतिक तत्व लगभग 94 हैं, और आर्टिफिशियल या से क्या कहते हैं संश्लेषित कह सकते हैं, जो संश्लेषित तत्व हैं जो अप्राक-, अप्राकृतिक कह सकते हैं, अप्राकृतिक या संश्लेषित जो तत्वों की संख्या है वो आपका लगभग 24 है। और ये कुल मिलकर 8, 9, 2, 11, 118 तत्व मिल जाते हैं। तो कुछ तत्व जो है प्रकृति में उपलब्ध हैं किसी न किसी रूप में और जो अभी तक ज्ञात हैं, और कुछ तत्व जो है उनका, एक तत्व से दूसरे तत्व का जो है अल्फा बीटा गामा या रेडियो एक्टिवता के आधार पर उनका, उनका निर्माण किया गया, संश्लेषित कराया गया। तो उसके आधार पर कुल तत्व आपका लगभग 24 संश्लेषित हो जाते हैं। और उसके बाद जो चौ नाइन्टी फोर element है वो आपका प्राकृतिक हो गए या नेचुरल हो गए, और 24 जो है वो आपका आर्टिफिशियल element है। तो अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि इसमें जैसे धातु होते हैं, तत्वों में क्या है कि तत्वों को तीन भागों में बांटा गया है, धातु, अधातु और उपधातु में इसको वर्गीकृत किया गया है। तो धातु, अधातु और उपधातु में अगर हम लोग इसके बारे में चर्चा करें तो धातु कुल तत्व आपका 118 element है, जिसमें कुल धातुओं की संख्या जो है वो लगभग 90 है। और उसके बाद अधातु जो है, और धातुओं की जो संख्या होती है वो आपका लगभग बीस बीस है और उसके बाद बीस हो गया और नब्बे नहीं, नाइन्टी वन है, बीस है और उपधातु होता है। उपधातु जो है वो आपका लगभग सेवन है और कहीं कहीं पे एट दिखाता है। कहीं कहीं पे ये देखने में मिलता है कि metalloid या नॉन उपधातुओं की जो संख्या आठ होता है। तो कहीं कहीं जहाँ पे आठ दिखाता है वहाँ पे आप जो मेटल की नंबर है या धातुओं की जो संख्या 91 हो वहाँ पे 90 दिखाया गया है। तो मूल रूप से आपका धातु, अधातु और उपधातुओं की जो संख्या को मिलाकर देखा जाए तो कुल संख्या 118 वर्तमान में 118 तत्वों का वर्गीकरण कराया गया। उसमें तीन भागों में बांटा गया, धातु, अधातु और उपधातु के अंतर्गत, जिसमें धातु लगभग 90 मिलता है और उसके बाद अधातु नब्बे इक्यानवे है। तो अगर इक्यानवे हम लोग मानते हैं यहाँ पे तो आपका धातु जो होता है नाइन्टी वन हो गया, अधातु ट्वेंटी हो जाएगा और उपधातु या metalloid हो जाएगा वो सेवन हो जाएगा। तो ये धातुओं को प्राकृतिक, अप्राकृतिक और धातु, अधातु और उपधातु की व्यवस्था है। अगर उसे हम प्राकृतिक अप्राकृतिक के रूप में अगर वर्गीकरण करते हैं तो उसमें प्राकृतिक की संख्या 94 है और अप्राकृतिक की संख्या 24 है लगभग। अब उसके बाद हम लोग सीधे periodic table पर देखते हैं। इसे बोहर का periodic table के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि उनके नियमों का भी इसमें योगदान इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कर रहा है, जिसके कारण इसको बोहर का periodic table के नाम से भी जाना जाता है। ये तत्व जो है परमाणु क्रमांक पर आधारित है। इसका अगर आवर्त नियम देखेंगे तो तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण जो होते हैं उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। तो सामान्यतः अब हम लोग तत्वों को, मतलब धातु जो है, धातुओं को कुल 118 तत्व हैं, तो 118 तत्वों को कुल बांटा गया है चार ब्लॉक में, चार ब्लॉक में, जिसको s block जिसको कहा जाता है, एक s block हो गया और ये हो गया आपका p block है और ये है d block और इसको कहा जाता है f block. मतलब 118 तत्वों को चार ब्लॉक में उसे क्लासिफाई किया गया है या बांटा गया है। अब उसके बाद इसमें कुछ खड़े खड़े लाइनें देखने को मिलती हैं, कुछ बड़ी बड़ी लाइनें मिलती हैं। तो खड़े खड़े लाइनों को हम लोग सामान्यतः उसमें वर्गीकरण कराया गया तो उसमें कहे थे वर्ग, वर्ग या group, इसे वर्ग कहते हैं या तो फिर group कहते हैं। और वर्ग या group की जो संख्या होती है, नंबर ऑफ क्या कहते हैं group, group की कुल संख्या जो है, group कुल group कुल आपका 18 होता है। और उसी में period, या आवर्त जो होते हैं वो सेवन है। अगर हम लाइनों को देखते हैं तो आपका नौ दिखाई देता है, <coughs> लेकिन संख्या जो होता है यहाँ से यहाँ तक गिनते तो सात होता है, उसके नीचे की लाइन आपका नौ होता है, जो कि ये f block जो होता है इसी में समाहित होता है, जो छठवें और सातवें सातवें और आवर्त में ये इसका समावेश है। तो इसके कारण ये कुल हम तो लाइनें अगर गिने, बड़े बड़े लाइनें या क्षैतिज लाइन गिनेंगे तो नौ मिलेगा, लेकिन आवर्तों की संख्या को देखोगे तो वो केवल सात मानोगे। तो अब इसमें जो बड़े बड़े लाइनें हैं, जो बड़े बड़े लाइनें हैं, या हम ऐसे कह सकते हैं कि आवर्त सारणी में जो बड़े बड़े लाइनें होती हैं उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, आवर्त के नाम से। और जो खड़े खड़े लाइनें होती हैं उसको वर्ग के नाम से जानते हैं। तो ये ये जो है खड़े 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 लाइनें हैं ऊर्ध्वाधर खानों को, या इसे कह सकते हैं ऊर्ध्वाधर खानों को हम लोग group या वर्ग कहते हैं, और क्षैतिज या बड़े बड़े खानों को जिसे कहा जाता है उसे period या आवर्त कहते हैं। आवर्तों की संख्या सात है, जिसकी गिन लेते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात। क्योंकि इसका समावेश इसी में है, जिसके कारण गिनने के लिए हमें नौ मिलेगा, लेकिन आवर्त की संख्या सात माना गया है इस, क्योंकि ये इसमें समाहित लेंथेनाइड और एक्टेनाइड। तो अब उसमें देखते हैं जो group जो होता है उसमें कुल अठारह group हो गया, और आपका period जो होगा वो आपका सेवेंथ period है। तो इसमें <coughs> अब देखते हैं जैसे इसमें क्या होता है। अब इसमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखते हैं। अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अवभाव के आधार पर देखते हैं, जैसे हम लोग एटॉमिक स्ट्रक्चर में या आवर्त सारणी परमाणु संरचना में देखते हैं कि अवभाव के आधार पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पढ़े हैं जो एस पी डी एफ के अनुसार होता है। जैसे हम लोग वर्तमान में चार ब्लॉक पढ़ते, चार वो पढ़ते हैं, आ, क्या बोलते हैं उसको, उपकोष, चार उपकोष पढ़ते हैं, जिसको एस पी डी और एफ के नाम से जाना जाता है। यस, इसको क्या कहते हैं, एस पी डी और एफ उपकोष के नाम से जाना जाता है। तो यस उपकोष जो होता है, यस में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होती है, जैसे यस उपकोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होगी वो आपका दो होता है, पी में छः होता है, डी में दस होता है। यस में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होगी वो आपका दो होता है, यस उपकोष में दो होता है, पी में छः होता है, डी में दस होता है, एफ में चौदह होता है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है, मतलब जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालते हैं तो इलेक्ट्रॉन की अधिकतम जो संख्या होती है वह संख्या वर्तमान या दीर्घाकार आवर्त सारणी में उस वर्गों की संख्या हो जाती है। मतलब अधिकतम किसी भी उपकोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या जो है वह वर्तमान में या दीर्घाकार आवर्त सारणी या बोहर के आवर्त सारणी में उन खड़े खड़े लाइनों की संख्या के बराबर होता है। तो जैसे यस में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन हम भर सकते हैं तो दो खड़ी खड़ी लाइनें पहला और दूसरे को मिला देते हैं तो वह s block होता है। और पी में अधिकतम छः लाइनें होती हैं या अधिकतम छः इलेक्ट्रॉन है। हाँ तो जैसे ब्लॉक में क्या है, जैसे s block में या यस जैसे उपकोष होता था, एस पी डी एफ हम लोग आउफबाऊ के नियम में यस उपकोष पी डी और एफ में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या को देखते थे, तो अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या ही यहाँ पे group हो जाता है या खड़ी खड़ी लाइनें हो जाती है। जैसे यस में हम लोग अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन को ही भर सकते हैं, यस में अधिकतम अगर दो इलेक्ट्रॉन भरते हैं तो वही यहाँ पे पहला लाइन, पहला वर्ग, इसमें पहला और दूसरा वर्ग, पहला और दूसरा वर्ग जो है s block में आता है। और वही चीज़ हमारा जैसे <coughs> पी में हो गया, पी में क्या है, तेरह से लेके सोलह लाइनें, या पी में कुल छः वर्ग आते हैं जिसमें वर्ग तेरह से वर्ग अठारह तक, सोलह नहीं अठारह तक, कुल छः खड़े खड़े लाइनें। पी में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या छः है और वर्गों की भी संख्या छः होती है। जो अगर नंबरिंग में देखेंगे, क्रम में देखेंगे तो तेरह से लेकर अठारह, एक दो तीन चार पाँच छः, छः खड़े खड़े वर्ग जो होते हैं वो आपका p block कहे जाते हैं। और उसी प्रकार हम d block में देखें तो d block में कुल दस इलेक्ट्रॉन अधिकतम होते हैं, या डी उपकोष में, सॉरी डी उपकोष में अधिकतम दस इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, दस से अधिक नहीं भरे जा सकते हैं। तो अधिकतम दस इलेक्ट्रॉन जो होगा यहाँ पे दस वर्ग को इंडिकेट कर रहा है। तो d block जो है यहाँ पे आपका जो है दस, मतलब तीन से यहाँ पे ती वर्ग तीन से लेकर वर्ग बारह तक, तो वर्ग तीन से लेकर बारह वर्ग तक यहाँ पे d block को रखा गया है। और वही चीज आपका जैसे f block में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या हम लोग दिखाते हैं, अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या जो है वो तो f block में अधिकतम चौदह इलेक्ट्रॉन होता है। f block में जैसे f block में कुल चौदह इलेक्ट्रॉन है तो चौदह इलेक्ट्रॉन में आपका नीचे जो f block है उसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। f block में जिसमें दो सीरीज आते हैं, लेंथेनाइड सीरीज होता है और एक एक्टिनाइड सीरीज होता है। तो लेंथेनाइड और एक्टिनाइड सीरीज को मिलाकर f block कहा गया। और खड़े खड़े लाइनों की संख्या को हम देखेंगे तो f block जो होता है, जैसे एफ उपकोष दिखाते हो अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या चौदह होता है, मतलब यह उपकोष में अधिकतम चौदह इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा हम नहीं भर सकते हैं। तो यहाँ पे अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या ही हो जाता है, यहाँ पे जो वर्तमान में आवर्त सारणी चल रही है उसमें वर्ग की संख्या हो जाती है। तो यहाँ पे हम लोगों को किस ब्लॉक में कितने वर्ग हैं वो हम लोग उपकोष के ही आधार पर ज्ञात कर सकते हैं। इसमें याद करने की बहुत ज़रूरत नहीं है। चार हम लोग उपकोष पढ़ते हैं, एस पी डी एफ, चार उपकोष पढ़े और चार ठो वर्तमान में दीर्घाकार आवर्त सारणी में चार ब्लॉक होते हैं। और एस पी डी एफ में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होती है वही जो होता है उसका अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या ही उसका, तो यही है आवर्त सारणी में यस में s block में दो group मिलेगा और p block में हमारा सिक्स group मिलेगा और d block में टेन group मिलेगा और f block में कुल फोर्टीन group मिलेगा, जो एस पी डी एफ उपकोषों में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होता है। चार ब्लॉक चार उपकोष। अभी तक ज्ञात तत्वों के लिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो निकाला जाता है वह चार उपकोष में भर जाता है। अब उसमें हम लोग देखते हैं s block में क्या है। s block में <coughs> hydrogen को छोड़ दिया जाए, s block में क्या है कि <coughs> अगर हम लोग hydrogen को छोड़ दें तो बाकी ये hydrogen जो होता है नॉन मेटल है। क्या है? नॉन मेटल है। बाकी इसमें सभी के सभी जो तत्व element है सब मेटल है। सब मतलब s block में hydrogen के अलावा सब के सब तत्व जो होते हैं वो धातु है। hydrogen जो है अधातु होता है। और p block में देखें तो p block में हमारा, या p block को भी लास्ट में देखें, d block देखें, d block में सबका सब, इसे संक्रमण तत्व कहते हैं, सब मेटल है। p block में, d block में सब के सब धातु होती हैं, इसे संक्रमण तत्व के नाम से भी जाना जाता है। और f block में भी सब के सब मेटल हैं, f block में भी सब के सब धातु हैं। अब बचा ये, ये एक ऐसा ब्लॉक है जिसमें धातु, अधातु और उपधातु तीनों पाई जाती हैं, जिसमें मेटल, metalloid और नॉन मेटल, मतलब धातु, उपधातु और अधातु, तीनों प्रकार के तत्व इसमें पाए जाएंगे। तो सबसे अधिक तत्वों की जो संख्या है वह धातुओं की है। और इसमें भी ये helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सब जो तत्व होते हैं वो नोबेल गैस के नाम से जाने जाएंगे या नोबेल गैस होते हैं। नोबेल गैस आपका लास्ट में मिलेगा। और इसमें लगभग boron, silicon, gallium, germanium, gallium नहीं, germanium, S B, S N, ये सब क्या है, ये आपका metalloid है या उपधातु होते हैं। अब इसमें अगर हम इनकी सामान्यतः इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सामान्य तत्वों का देखें तो ये d block है, और इसे ब्लॉक वाइज अगर हम देखें तो हमारा p block ये है और d block ये हो गया और s block ये हो गया। वैसे जो ब्लॉक होता है वो सामान्य गुण जो होते हैं उसके कुछ मिलते जुलते रहेंगे पूरे तत्वों के। s block का अंतिम इलेक्ट्रॉन जो होगा वह यस उपकोष में, जब उसका आउफबाउ के आधार पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो इसका अंतिम इलेक्ट्रॉन जो होगा यस उपकोष में ही जाएगा। यस में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन रहता है, तो इसमें यस में एन एस वन इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा, इसका होता है एन एस टू, इसका वर्ग एक है। और इसमें वर्गों को जो वर्गीकृत किया गया जैसे एक दो तीन चार रोमन अंकों में भी वर्गीकृत है, उसके साथ साथ आई यू पी एस सी ने सामान्य अंकों में अंग्रेजी के डिजिट में उसे इंडिकेट कराया है या निर्देश है उसका नियम में, या इसको जीरो group भी कहा जाता है, नोबेल गैस कहते हैं, अक्रिय गैस कहते हैं, उत्कृष्ट गैस कहा जाता है अक्रिय गैसों को। अब इसमें मतलब s block में S block, P block, D block, F block है, तो s block के तत्व जो आएंगे इसमें आएंगे, ये दो वर्ग में हो गया, इसमें पहला और दूसरा आ गया। तो पहले वर्ग और दूसरे वर्ग के अगर तत्वों का हम लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं आउफबाउ के आधार पर, तो उसका जो अंतिम इलेक्ट्रॉन होता है यस उपकोष में ही जाएगा। जैसे hydrogen लिथियम का ही निकाल लें, तीन होता है, one S square two S one, या बेरिलियम का देखें, बेरिलियम में चार है तो one S square two S square, मतलब इसमें N S one N S two, इसका कोई भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम निकालेंगे तो जो यस होगा, यस में एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा, जिस आवर्त का होगा उसके आवर्त के पहले वो संख्या होगी, और यहाँ पे जो संख्या अंतिम इलेक्ट्रॉन का होता है यहाँ पे वह उसके आवर्त को इंडिकेट कराया जाता है या इंडिकेट <coughs> होता है। तो और इसी प्रकार हम लोग देखेंगे p block में। p block में क्या है कि p block की जो कंडीशन है, p block में आपका छः लाइनें मिलेंगी, छः वर्ग मिलेगा, तो इसमें तेरह से लेकर कुल अठारह वर्ग मिलता है। मतलब तेरहवें से लेकर अठारहवें वर्ग तक कुल छह वर्ग को मिलाकर सामूहिक रूप से हम लोग उसको p block के नाम से जानते हैं। तो इसका जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, इसका जैसा पीछे था कि p block के तत्वों का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अगर हम आबाव के आधार पर निकालें तो उसका अंतिम इलेक्ट्रॉन जो होगा पी उपकोष में जाएगा, ठीक, और पी उपकोष में क्रम वाइज जाएगा। अगर बाएं से हम लोग चलें दाहिने तरफ तो पी में एक इलेक्ट्रॉन, फिर दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार, पाँच, छः, अंतिम हीलियम को छोड़कर, इसका हीलियम अपवाद है, हीलियम जो है एक्सेप्शन में है। बाकी जो तत्व हैं जैसे इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एन एस वन होगा, N S, N S one नहीं, N S two N P one होगा, N S two, N S two N P two इसका होगा, N S two N P three, N S two N P four, N S two N P five, और इसमें जो होगा N S two N P six. मतलब बाएं से हम दाहिने तरफ जाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वर्ग वाइज करते चले जाएं तो बाएं से एक इलेक्ट्रॉन भरेगा, फिर दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, छः तक चला जाता है। यहाँ पे तो कोई अपवाद नहीं है, तो इसलिए सीधे सीधे बाएं से जैसे हम क्रम क्रम वाइज दाहिनी तरफ निकलेंगे तो दाहिनी तरफ में हमें इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होगी वो हमें उसी क्रम में बढ़ता चला जाता है। जैसे अगर हम बोरान का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालें, बोरान का पाँच है तो one S square, two S square, two P one होगा। अब यही कार्बन छः है, उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अगर हम निकालें तो one S square, two S square, two P two मिलेगा। इसी प्रकार अगर हम नाइट्रोजन को देखें तो one S square, two S square, two P three. और इसी प्रकार लास्ट तक हम जाएंगे, मान लो हम लोग नियान का देख रहे हैं, नियान का टेन है, बीच में उसी प्रकार होगा तो one S square, two S square, two P, ये आ जाएगा सिक्स, छः चार दस। तो यहाँ पे उसी के आधार N S two N P, इसका जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है N S two N P एक से छः तक होता है, ठीक, एन पी में एक से छः तक होता है इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक। तो ये है कंडीशन पी की। सुमन। और उसी प्रकार डी उपकोष में जब भी हम देखेंगे तो d block में अधिकतम कितना दस group है। d block में दस group, तीन तीसरे group से लेकर बारहवें group तक के खड़े खड़े लाइनों या समूहों के सामूहिक रूप से हम लोग d block कहेंगे। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एन माइनस वन डी एक से दस तक होता है और एन एस जीरो से एक भी मिलता है, दो भी मिलता है, एक भी मिल जाएगा। कहीं कहीं पे इसमें कहीं जीरो भी हो सकता है, इसमें तो नहीं मिलता है, तो जीरो से दो तक होता है। जैसे अगर हम स्कैंडियम का ही निकालें, स्कैंडियम का यहाँ पे अगर हम निकालते हैं स्कैंडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो वो आपका होगा इक्कीस है, one S square, two S square, two P six, three S square, three P, three P six, और उसी के बाद थ्री पी सिक्स है, उसके बाद फोर एस आ जाएगा, four S two three D one, मतलब दस दो बारह छः अट्ठारह दो बीस एक इक्कीस। तो इस प्रकार इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। और लास्ट तक हम जाएंगे, जैसे जेड एन में चले जाएं तो यही चीज़ आपका हमारा टेन हो जाता है, तो ये हमारा जेड एन हो जाता है। तो इसमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो होगा आपका डी टेन होगा और डी यहाँ पर भी टेन होता है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पे। अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अक्रिय है, मतलब सामान्य तो भरा जाता है, अक्रिय नहीं सॉरी ये एक्सेप्शन है, यहाँ पे ये कॉपर जो वाला परिवार है वो आपका एक्सेप्शन होता है। तो इसमें यस में एक इलेक्ट्रॉन होकर डी में टेन हो जाता है। तो जहाँ पे एन माइनस वन डी में एक से दस इलेक्ट्रॉन और एन एस में जीरो से एक भी मिलेगा, एक दो, इसमें केवल जीरो में एक मिलेगा और दो मिलेगा। तो और यही चीज़ आपका f block में हम देखें तो f block में इसको कितना है, f block में अगर group वाइज <coughs> इसको भी वर्गीकृत किया गया, इसमें क्या आता है लेंथेनाइड और प्लस एक्टेनाइड, एक्टेनाइड ये दोनों श्रेणी मिलाकर इसको लेंथेनाइड एक्टेनाइड को f block कहा जाता है। तो f block वह ब्लॉक होगा जिसमें तत्व जो का अंतिम इलेक्ट्रॉन जो होगा, तत्व का अंतिम इलेक्ट्रॉन आउफबाउ के नियम के आधार पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो उसका f block में जाएगा, तो उसे f block element कहा जाएगा और यह ब्लॉक कहा जाता है। और इसमें दो श्रेणियां को रखा गया, जैसे फोर एफ श्रेणी और फाइव एफ, मतलब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम लोग करते हैं तो फोर एफ में जाता है और इसका एक्टेनाइड का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो फाइव एफ में जाता है। तो जिसके कारण इसको लेंथेनाइड को फोर एफ के नाम से जाना जाता है और एक्टेनाइड को फाइव एफ के नाम से जाना जाता है।
तत्वों में इसमें वर्ग को या वर्गों का जो है वर्गीकरण तो S block, P block, D block में हो जाता है। अब उसमें जैसे आवर्त का भी वर्गीकरण है। आवर्त में क्या कहते हैं, और तत्वों के संख्या के आधार पर आवर्तों को कुछ भागों में वर्गीकृत किया गया, जैसे अति लघु आवर्त, अति अति लघु आवर्त। इसमें पहले आवर्त को अति लघु आवर्त कहते हैं, जिसमें तत्वों की संख्या एक hydrogen होता है और हीलियम होता है। मतलब जो तत्व होते हैं वो इसमें केवल दो पाए जाते हैं। और दूसरे और तीसरे आवर्त को दो तत्व यहाँ पे मिलता है और उसके बाद दो तत्व यहाँ पे मिलेगा और इसी में छह तत्व यहाँ पे, तो इसको इन दोनों को कहते हैं लघु आवर्त। लघु आवर्त, लघु आवर्त। लघु आवर्त में आवर्त जो होते हैं, आवर्तों की संख्या दूसरा आवर्त और तीसरे आवर्त को, मतलब दूसरे आवर्त और तीसरे आवर्त को जो है लघु आवर्त कहते हैं। इसमें जो तत्व की संख्या जो होती है वो आपका आठ आठ होता है, मतलब दूसरे आवर्त में भी आठ इलेक्ट्रॉन होता है और तीसरे आवर्त में भी आठ इलेक्ट्रॉन होता है। और उसके बाद यहाँ तक हम लोग हो गए, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब चौथे और पांचवें आवर्त में कुल दो ये s block का, दस ये और छः ये, कुल अठारह इलेक्ट्रॉन मिलते हैं, अठारह तत्व मिलते हैं, एक दो, मतलब दीर्घ आवर्त। दीर्घ आवर्त जो होता है उसको चौथे और पांचवें आवर्त को दीर्घ आवर्त कहते हैं। चौथे और पांचवें आवर्त को क्या कहेंगे? दीर्घ। चौथा आवर्त और पांचवें आवर्त को दीर्घ आवर्त कहा जाता है। इसमें कुल तत्वों की संख्या कितना हो जाएगा? छः, दस, सोलह, सोलह और दो, अठारह, अठारह। कुल तत्वों की संख्या जो होती है कुल अठारह अठारह होता है। और उसके बाद छठवें और सातवें आवर्त को कहा जाता है अति दीर्घ आवर्त। अति दीर्घ आवर्त। इसमें छठवां आवर्त और सातवें आवर्त, इसमें कुल तत्वों की संख्या दो यस, दो s block का, दो ठो s block का मिला और दस ठो पी d block का और छह ठो p block का और चौदह ठो आपका मिलेगा f block का। तो कुल मिला के अठारह ये हो गया, अठारह प्लस चौदह, आठ चार बारह, बत्तीस। कुल इसमें तत्वों की संख्या जो होती है वो बत्तीस बत्तीस होती है। और कुछ स्थानों पे इसको इनकम्प्लीट दिखाया गया है। तो अति दीर्घ आवर्त में जो है आवर्तों की जो संख्या होगी छठवां आवर्त और सतवां आवर्त को अति दीर्घ आवर्त कहेंगे। अति लघु आवर्त पहले आवर्त को हो गया। पहले आवर्त में hydrogen और हीलियम्स पाए जाते हैं। पहले में आपका मिलेगा क्या? hydrogen और हीलियम मिलेगा। तो इसमें इसमें क्या मिला? hydrogen प्लस हीलियम। और इसमें दूसरे आवर्त में क्या मिलेगा? लिथियम बेरिलियम मिलेगा, लिथियम बेरिलियम, और उसके बाद boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, ये आपका दूसरे आवर्त का हो गया। और इसी प्रकार तीसरे में हमारा sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, ये सब इसमें पाया जाएगा। तो इसी प्रकार ये आवर्तों का वर्गीकरण किया गया है। तो आवर्तों का वर्गीकरण जो है अति लघु, लघु, दीर्घ, अति दीर्घ या अति दीर्घ करके फिर एक इनकम्प्लीट दिखाया जाता है। तो इसमें आवर्तों का ये वर्गीकरण है। अब उसमें <coughs> लेड के बाद या परमाणु क्रमांक तिरासी से यहाँ पर प्रारंभ होता है रेडियो एक्टिव element की, रेडियो एक्टिव element. इसके बाद के जो तत्व होते हैं अस्थायी नाभिक के होते हैं। जिनका नाभिक अस्थायी होता है उनको रेडियो एक्टिव तत्व कहा जाता है। जिनका नाभिक अस्थायी होता है उसे रेडियो सामान्य तत्व कहा जाता है। तो उसमें भी रेडियो एक्टिव तत्व में कुछ नेचुरल होते हैं, कुछ आर्टिफिशियल होते हैं। तो उनका मतलब यहाँ से और रेडियो एक्टिव तत्व वे तत्व होते हैं जो स्वतः अल्फा बीटा गामा कणों का उत्सर्जन करते रहते हैं, स्वतः करते हैं, उसे प्राकृतिक रेडियो एक्टिव तत्व कहा जाता है। तो रेडियो एक्टिव तत्व वो हो जाएगा जो अल्फा बीटा गामा कणों का उत्सर्जन करें, तो उसके फलस्वरूप वो एक नाभिक से दूसरे नाभिक में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब जैसे दो, इसी में एक तो सोडी फजान का नियम है। जो सोडी फजान के अल्फा बीटा गामा कणों के उत्सर्जन के बाद वे अपने group से, जैसे अल्फा का उत्सर्जन कर रहा है या गामा का उत्सर्जन कर रहा है, तो उनके उत्सर्जन के बाद कितने उसमें परमाणु क्रमांक की कमी हो रही है या वृद्धि हो रही है, तो जितने की कमी हो रही है अल्फा कण के उत्सर्जन से दो की कमी हो रही है, तो दो की कमी होगी तो जहाँ पर आपका element रहेगा वहाँ से दो group पीछे चला आता है। अब बीटा में अगर एक group बढ़ रहा है तो वह एक group आगे चला जाता है, एक पर atomic number में इंक्रीज हो रहा है तो इंक्रीज होने के बाद एक group जो है इंक्रीज कर जाता है या आगे बढ़ जाता है। तो इसके आधार पे हम लोग कह सकते हैं कि इसके आगे के जो तत्व होते हैं वो जो लगभग रेडियो एक्टिव होते हैं। और इसमें यूरेनियम के बाद बानवे के बाद के जो element होते हैं ट्रांस यूरेनिक element कहलाते हैं। ट्रांस यूरेनिक element या परायूरेनिक तत्व इसलिए कहा जाता है कि ये तत्व जो होते हैं वो यूरेनियम के द्वारा उनको संश्लेषित किया जाता है। तो यूरेनियम के द्वारा संश्लेषित <coughs> होने के कारण इसके बाद के तत्वों को परा यूरेनिक तत्व कहते हैं जो है। और फ्रांसियम एक ऐसा तत्व होता है, फ्रांसियम ये एक ऐसा तत्व है जो रेडियो एक्टिव है। क्या है? रेडियो एक्टिव element, वो भी लिक्विड में है, लिक्विड है और रेडियो एक्टिव element है। और उसी के आधार पर जैसे एच जी होता है, एच जी भी आपका लिक्विड में मिलता है, लिक्विड में पाया जाता है, मेटल भी है और लिक्विड भी है। तो अब इसके आधार पे अगर पूरे तत्वों में ठोस द्रव गैस की अगर हम व्याख्या करें तो सबसे अधिक आपका हमारा मेटल या धातु जो होता है या तत्व जो है वो ठोस द्रव व गैस, तो इसमें जो तत्व होते हैं वो सामान्यतः ठोस द्रव गैस में भी मिलते हैं और ठोस द्रव और गैस में मिलने के कारण और इसमें जो धातुएं होती हैं, ठोस में मैक्सिमम मेटल मिलेगा, मेटल मैक्सिमम ठोस में है और कुछ ही मेटल जो होते हैं वो लिक्विड में पाए जाते हैं। लिक्विड में कुछ मेटल हैं जैसे एच जी हो गया, फ्रांसियम हो गया, और नॉन मेटल जो है कुछ गैसीय माध्यम में मिलते हैं, कुछ सॉलिड में मिलते हैं और कुछ सामान्यतः लिक्विड लिक्विड में है। और धातु जो होते हैं वो ठोस अवस्था में, गैस अवस्था में नहीं मिलते हैं, प्राकृतिक रूप से वो गैस अवस्था में नहीं पाए जाएंगे। आपका गैस में मिलेगा नॉन मेटल और कुछ द्रव में तो सबसे अधिक अगर तत्वों की बात करें तो सबसे अधिक सॉलिड स्टेट में पाए जाते हैं। सॉलिड स्टेट में element का जो कंडीशन है वो सॉलिड में या ठोस में अधिकतम मिलता है। तो ये है आवर्त सारणी की मुख्य कंडीशन कंडीशन है। तो ये है दीर्घाकार आवर्त सारणी। आवर्त सारणी में तत्वों का वर्गीकरण कराया गया है या किया गया है, इसमें उनके गुणों के आधार पर तत्वों का वर्गीकरण जो होता है उनके गुणों के आधार पर। जैसे आवर्ती गुण हम लोग देखते हैं, अगर एक वर्ग का हम लोग एक वर्ग का अध्ययन कर लें तो उसमें उस वर्ग के या एक वर्ग के किसी भी एक तत्व का, मतलब इसमें फायदा क्या हुआ कि जैसे इतने तत्व 118 तत्व हैं तो उनका अलग-अलग हम अध्ययन न करके अगर किसी ब्लॉक का भी हम जनरली अध्ययन कर लें तो कुछ गुण इतने तत्वों का सेम होगा। लेकिन अगर हम किसी group का, जैसे मान लीजिए इसी group का हम अध्ययन कर लें तो एक तत्व का जो अध्ययन होगा, सामान्य गुण होगा, वही गुण जो है पूरे तत्वों का होगा। अब उसमें स्पेशल करेक्टर अलग रहेगा, लेकिन जो सामान्य गुण होगा वो सेम होगा। यहाँ पर सेम वही चीज़ है, जैसे अगर स्कूल में सभी बच्चे अलग-अलग क्लास में बैठे हुए हैं तो सभी एक क्लास के बच्चों को जो सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है वही सभी के बच-, सभी बच्चों को सब्जेक्ट पढ़ते हैं या पढ़ाया जाता है। तो उसमें अगर एक बच्चे का अगर वहाँ पे <coughs> element को हम स्टूडेंट मान लिया जाए तो स्टूडेंट का जो जनरल करेक्टर होगा या जित-, जितनी बौद्धिक क्षमता होगी वह लगभग सेम होगा, सभी बच्चों का सेम होगा। तो वही और स्पेशल करेक्टर जो होगा वो अलग होगा। तो जनरली ये कहने का अर्थ है कि एक वर्ग का जो या एक वर्ग में या एक group में जितने भी element है उनका जो जनरल करेक्टर होगा वो सेम होगा। तो इसमें हमें सभी तत्वों का अध्ययन करने के बजाय अगर किसी वर्ग के एक तत्व का अगर हम अध्ययन कर लें तो उस तत्व का सामान्य गुण जो होगा हमको पता चल जाता है। तो इस प्रकार आवर्त सारणी का उपयोग रहा और इसमें तत्वों के गुणों के आधार पर अलग-अलग वर्गों में जैसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है तो सभी तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सभी वर्ग का अलग-अलग होता है। अगर तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अलग है तो उसमें उसकी वैलेंसी भी अलग हो सकती है। अगर वैलेंसी अलग है तो उनके गुण या जो केमिकल प्रॉपर्टीज होगा वो अलग आएगा। तो उसके आधार पर अलग-अलग गुण जो है उसमें होते हैं। जैसे उसमें तत्वों के अगर आवर्त नियम देखेंगे तो तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण जो होते हैं उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन कहा, कहा गया है। तो आवर्ती फलन कहा गया है तो आवर्त में जैसे पहले आवर्त में पहला गुण जैसे hydrogen का कुछ लक्षण होगा, दो बार परमाणु क्रमांक एक का दो तीन से मिल रहा है, फिर <coughs> फिर इसके बाद ग्यारह से मिल रहा है, फिर उन्नीस से मिल रहा है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि परमाणु क्रमांक दो वाला जिस तत्व का परमाणु क्रमांक दो होगा उसका गुण इससे न मिलकर कहीं और मिल रहा है। फिर इसके बाद तीन के बाद आपका चार, परमाणु क्रमांक पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, इन तत्वों का गुण जो है इससे न मिलकर कहीं और मिल रहा है। तो एक निश्चित अंतराल के बाद समान गुणों वाले केमिकल, भौतिक तथा रासायनिक गुण की पुनरावृत्ति होती है। बार बार एक निश्चित अंतराल के बाद वे तत्व पुनः आते हैं। तो इसी को कहा जाता है कि आवर्ती गुण। तो ये है आपका यस आवर्त सारणी, s block. आवर्त सारणी को एक बार फिर से री कर लेते हैं। जैसे पूरी आवर्त सारणी क्या होगा, चार ब्लॉक में बांटा गया है। ब्लॉक के आधार पर S block, P block, D block और f block. और period में देखेंगे period में तो सेवन period होता है। सेवन period जो होता है, जो क्षैतिज खाने होते हैं और जो group होता है खड़े खड़े खानों को group कहते हैं। नंबर ऑफ़ group जो होता है वो एट्टीन होता है, अट्ठारह group में बांटा गया है। फिर उसके बाद धातुओं को हम लोग इसी आवर्त सारणी को मेटल, नॉन मेटल <coughs> और metalloid में <coughs> इसको बांटा जाता है, जो अलग अलग होते हैं। फिर उसके बाद सॉलिड, लिक्विड और गैस, गैस में एलिमेंटों को बांटा गया है। तो उसमें और प्राकृतिक के आधार पर देख सकते हैं, प्राकृतिक element, natural element, artificial element के आधार आधार पर उसमें वर्गीकृत किया गया है या वर्गीकृत किया उसमें देख सकते हैं। तो मूल रूप से ये है आवर्त सारणी का वर्तमान आवर्त सारणी का प्रारूप, जो दीर्घाकार आवर्त सारणी के रूप में विख्यात है।